फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे सूजी की बहुत ही यमी टेस्टी रस भरी मिठाई और बिल्कुल मेहनत नहीं लगने वाली, बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे। तो चलिए गाइस, देरी न करके फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. तो चलिए दोस्तों, बनाते हैं अपनी सूजी से एकदम बेहतरीन मिठाई। फ्रेंड्स, suji ki mithai बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी सूजी ली है। तो गाइज़, एक बात का ध्यान रखना, क्योंकि जो सूजी होती है ना वो बहुत ज़्यादा फूल जाती है। आप चाहो तो आधी कटोरी से भी बना सकते हैं। तो ये एक कटोरी से इतनी बन जाएगी कि आपका पूरा परिवार ये मिठाई पेट भरकर खा लेगा। तो चलिए गाइज़, अब चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स, गैस पे हमने पैन रख लिया है, आप चाहो तो कढ़ाई भी रख सकते हैं। तो यहाँ मैंने ज़्यादा झंझट ना करके पैन रख लिया है और जो एक कटोरी सूजी थी ना वो मैंने इसमें डाल दी है। अब डालने के बाद क्या करेंगे, इसको अच्छे से भून लेंगे। तो चलिए मैं स्पैचुला ले लूँगी और इसको कंटिन्यू इस तरीके से भून लेंगे। तो गाइज़, एक बात का ध्यान रखना, हमें ये ज़्यादा नहीं भूननी है, उतनी भूननी है कि इसमें खुशबू आ जाए सूजी भूनने की और थोड़ा कलर चेंज हो जाए, पिंक पिंक सा हो जाए। तो चलिए गाइज़, इसको उतना ही हम भून लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये देखिए सूजी हमारी बहुत ही अच्छे से परफेक्ट तरीके से भुन चुकी है, जितना हमें चाहिए था उतनी हमने भून ली। अब क्या करेंगे, जितना हमने सूजी लिया ना उससे दो गुना हम ले लेंगे दूध। तो पहले मैंने एक कटोरी दूध डाल दिया है इसमें और डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिएगा इस सूजी ने बहुत ही अच्छे से सोख लिया है दूध। अब हम क्या करेंगे, दोबारा से हम दूसरी कटोरी डालेंगे। तो एक कटोरी सूजी में हमें दो कटोरी दूध मिला लेना है। तो चलिए मैं दूसरी कटोरी भी डाल देती हूँ। तो ये देखिए,
सो गाइज़, एक कटोरी सूजी में हमें दो कटोरी दूध मिला लेना है। तो चलिए गाइज़, मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी, आप देख सकते हैं। तो गाइज़, आपको ध्यान से मिलाना है ताकि इसमें ना लम्स ना पड़े। तो ये देखिए, स्पैचुला से मैं इस तरीके से मैश करते हुए इसको अच्छे से मिला रही हूँ, आप देख सकते हैं। जितना हम मिलाएंगे उतना ही ये थिक होता जाएगा। तो गाइज़, आप देख सकते हैं मिलाते मिलाते ये बहुत ही अच्छे से थिक हो चुका है। ये देखिए, तो ये हमारी मिठाई बनने के लिए तैयार हो चुका है। तो चलिए देरी करके फटाफट से गैस को ऑफ करते हैं और चलिए इसको गैस से उतार के एक हम बर्तन में फैला के इसको ठंडा कर लेते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये देखिए सूजी मैंने एक प्लेट में निकाल ली है और इसको अच्छे से फैला लेंगे। तो गाइस, बहुत ही ज़्यादा गर्म हो रही है तो मेरे से ये हाथों से नहीं हो रहा, तो मैं स्पैचुला ले लूँगी और स्पैचुला से इसको अच्छे से फैला लेंगे। तो चलिए गाइस, ये अब ठंडी हो रही है, इतने हम अपनी चाशनी बनाने की कर लेते हैं तैयार। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ले ली है। अब क्या करेंगे, एक कढ़ाई ले ली है और यहाँ पे ना फ्लेम को ऑन कर देंगे। तो यहाँ पे हम चाशनी बनाने के लिए यहाँ दो कटोरी ले लेंगे पानी। तो जितने हमने सूजी ली थी ना जिस कटोरी से, उसी कटोरी से के माप से हम यहाँ पे दो कटोरी पानी डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए दो कटोरी हमने पानी डाल दिया। अब यहाँ पे एक कटोरी भर के हम डाल देंगे चीनी। तो चीनी हमने अच्छे से डाल दी है, स्पैचुला से अच्छे से इसको चला लेंगे इस तरीके से और इसको अच्छे से हम चीनी को इसमें घुलने देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इसको अच्छे से चीनी को घुलने देती हूँ। सो फ्रेंड्स, ये देखिए चीनी हमारी बहुत ही अच्छे से घुल चुकी है। तो चलिए मैं स्पैचुला से आपको चला कर दिखा देती हूँ। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे हम डालेंगे फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर। आप चाहो तो आप इलायची कूट के भी डाल सकते हैं और एक पिंच करके डाल देंगे कलर फूड। तो मैंने यहाँ पे रेड कलर वाला डाला है, आपको जैसा कलर चाहिए आप वैसा इसमें फूड कलर डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने रेड वाला डाल दिया, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। तो चलिए गाइस, इसको ना अच्छे से इस, इसी तरीके से ना अच्छे से उबाल लेते हैं। ये देखिए चाशनी को, ये देखिए। तो गाइज़ आप देख सकते हैं चलाते चलाते इसमें ना बहुत ही अच्छे से उबाल आ रहा है। ये देखिए, तो मैंने यहाँ पे हाई फ्लेम कर दी है। ये देखिए, तो चलिए गाइस इसको अच्छे से हम बॉयल होने देते हैं।
तो फ्रेंड्स ये देखिए चाशनी हमारी बनकर एकदम से तैयार हो चुकी है। तो चलिए हमें ना इसकी कोई तार नहीं बनाना, बस थोड़ा सा चिपचिपा चिपचिपाहट होती है ना उसी तरीके से रखना है। तो चलिए मैं चेक कर लेती हूँ। ये देखिए इस तरीके से चिपचिपाहट होनी चाहिए। आप फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। तो गाइस हमारी जो सूजी है ना वो भी अच्छे से ठंडी हो चुकी है। तो चलिए उसको हम चेक कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स ये देखिए सूजी हमारी बहुत ही अच्छे से ठंडी हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा सा हम हाथों में ऑयल ले लेंगे। तो यहाँ मैंने कुकिंग ऑयल ले लिया है, इसको अच्छे से इस तरीके से मैश करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो ये पूरी तरह से ठंडी नहीं हुई, अभी ये थोड़ी गुनगुनी है, तो गुनगुनी में ही इसको हम अच्छे से मैश कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कंटिन्यू मैं इस तरीके से इसको मैश करूँगी और इतने इस तरीके से मैश करेंगे ना तो ये ना एकदम से सॉफ्ट हो जाएगी सूजी। तो गाइज़ आप देख सकते हैं दोबारा मैंने हल्का सा फिर से ले लिया है कुकिंग ऑयल हाथों में और उसको फिर से हम इस तरीके से मैश कर रहे हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं मैश करते करते मैंने यहाँ पे एक डो बनाकर तैयार कर लिया है। तो ये देखिए गाइज़ बहुत ही सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो चुका है। अब फिर से हम हाथों में कुकिंग ऑयल ले लेंगे और इसके इस तरीके से लोई ले लेंगे, जैसे नींबू साइज़ होता है ना उसी तरीके के हम पेड़े बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो जैसे मैं पेड़े बना रही हूँ ना, आपको इस तरीके से बना लेना है और चारों तरफ से इसको ना अच्छे से फटने ना देना, बिल्कुल भी अच्छे से बना लेना। तो गाइज़ आप देख सकते हैं मैं दूसरा भी पेड़ा बना लेती हूँ। तो चलिए गाइज़ धीरे धीरे करके मैं सारे पेड़े इस तरीके से तैयार कर लूँगी। सो फ्रेंड्स ये देखिए पेड़े बनकर तैयार हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो मैंने इसका इस तरीके से साइज़ रखा है, आप चाहो तो इससे थोड़ा बड़ा रख सकते हैं, बट ऐसे ही रखना क्योंकि बड़ा ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। तो गाइज़ आज ना आपको मेरी जो आवाज़ है ना थोड़ी स्लो लग रही होगी, तो मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब ख़राब है, इसलिए मेरी आवाज़ थोड़ी इसी तरीके से लगेगी आपको। तो चलिए गाइज़ अच्छे से पेड़े बन चुके हैं, तो चलिए अब इनको हम फ्राई कर लेते हैं। तो चलिए चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स ये देखिए हमने गैस पे पैन रख लिया है, इसमें मैंने कुकिंग ऑयल डाल दिया है, फ्लेम को ऑन कर दिया है। आप चाहो तो यहाँ कढ़ाई भी रख सकते हैं, बट यहाँ पे मैंने पैन रख लिया है। अब इसको अच्छे से हम गर्म होने देते हैं। सो फ्रेंड्स ये देखिए ऑयल हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है, मैंने चेक कर लिया है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम डाल देंगे एक एक करके पेड़े। अच्छा गाइस एक बात का ध्यान रखना, आपको ना फ्लेम हाई पे रखनी है, लो पे बिल्कुल नहीं रखना। अगर आप लो पे रखेंगे ना तो जो आपके ये पेड़े हैं ना वो बिल्कुल फैस जाएंगे, क्योंकि ये सूजी के हैं तो वो सॉफ्ट रहते हैं, तो बिल्कुल बेकार हो जाएंगे, बिखर जाएंगे। तो आपको हाई फ्लेम पे ही इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो चलिए गाइस मैं इसको अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये डीप फ्राई हुए हैं, तो हमें पलटने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो ये देखिए दोनों तरफ से अच्छे से ये फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए गाइस मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो ये देखिए गाइस बहुत ही परफेक्ट तरीके से हो चुके हैं। अब हम दूसरे बैच में भी डाल देंगे पेड़े। तो बस एक ही बात का ध्यान रखना कि आपको हाई फ्लेम पे ही इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो चलिए गाइस इस बैच में भी हम दूसरी बैच में भी सारे पेड़े इसी तरीके से डाल देंगे और इनको अच्छे से हम फ्राई होने देंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए दूसरे बैच के भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो आप देख सकते हैं। तो चलिए ये देखिए इसको मैं पलट दूंगी। ये देखिए वैसे पलटने की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि ये डीप फ्राई होते हैं तो इनको पलटने की ज़रूरत नहीं होती है। तो चलिए गाइस बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो चुके हैं, तो मैं इनको फिर से निकाल लूँगी एक प्लेट में। कलर देखिए कितना प्यारा आ गया, इससे ज़्यादा हमें कलर नहीं रखना है इसका। तो चलिए गाइस सारे अच्छे से हमारे फ्राई हो चुके हैं, तो चलिए हम एक प्लेट में इसको अच्छे से कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स ये देखिए हमारे जो पेड़े हैं ना बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं, क्योंकि ये सूजी के हैं ना तो इसलिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। तो चलिए गाइस अब देरी न करके फटाफट से चलते हैं अपनी चाशनी की तरफ।
सो फ्रेंड्स ये देखिए चाशनी हमारी गर्मा गर्म हो रही है तो चलिए एक एक करके पेड़ा हम इसमें डाल देंगे। तो गाइज़ आराम से डालना ये, क्योंकि ना ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती हैं तो ये बिखर भी सकते हैं, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखना। तो ये देखिए गाइज़ एक एक करके मैं एक बैच के पहले डाल दूँगी इसको। ये देखिए आप देख सकते हैं। अब क्या करेंगे, एक बैच के हमारे अच्छे से पड़ गए हैं ना, तो अब हम एक स्पून ले लेंगे, स्पून से ना अच्छे से इसको कर लेंगे। अभी मैं हाथ से ही कर रही हूँ तो ये बहुत ज़्यादा गर्म हो रही है तो हाथ डाला नहीं जा रहा। तो चलिए मैं एक स्पून ले लेती हूँ और स्पून से ना इसको अच्छे से उलट पलट कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं ले ली है मैंने स्पून और ये देखिए उलट पलट में इस तरीके से इसको कर लूँगी। आप देख सकते हैं आराम से ही करना, ज़्यादा आपको वैसे नहीं करना, नहीं तो ये फूट भी सकते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। बार बार आपसे यही बोलूँगी कि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं तो आराम से करना। तो गाइज़ मैंने ये पलट दिए हैं। अब क्या करेंगे हम दूसरे बैच के थे ना वो भी आराम से इसी तरीके से डाल देंगे। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप, आराम से ही डाल रही हूँ मैं आपको इनको साइड साइड करके। तो फ्रेंड्स ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये सारे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिएगा इस पर अच्छे से ढक देते हैं, इसको आधा घंटे के लिए रेस्ट रखते हैं। तो फ्रेंड्स आधा घंटा हो चुका है, इससे ज़्यादा नहीं रखना है हमें, आधे घंटे में हमने चेक कर लिया है। तो आप देख सकते हैं इसमें ना बहुत मिठाई में बहुत ही अच्छे से रस भर चुका है, चाशनी भर चुकी है। तो चलिए एक एक करके मैं इनको अच्छे से निकाल लूँगी। ये देखिए तो फ्रेंड्स ये देखिए ऊपर से मैंने गार्निश कर दिया है पिस्ते से। आप चाहो तो बादाम से भी कर सकते हैं या कोई और ड्राई फ्रूट से भी इसको अच्छे से गार्निश कर सकते हैं, बट यहाँ पे मेरे पास पिस्ता था तो मैंने यहाँ पे पिस्ते से अच्छे से गार्निश कर दिया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए गाइस इसकी हम कर लेते हैं प्लेटिंग।
सो फ्रेंड्स ये देखिए suji ki mithai हमारी बनकर तैयार हो चुकी है, एकदम रस भरी, जैसा रस भर गया है इसमें, इतना बढ़िया लग रही है, एकदम रसीली रसीली, बहुत ही टेस्टी। तो जितना देखने में अच्छी लग रही है ना, आप देख सकते हैं उतनी खाने में टेस्टी है गाइस, बहुत ही टेस्टी बनी है। तो आप ना बिना किसी झंझट के फटाफट से बहुत ही जल्दी बन जाती है, बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगता है। तो भाई मैंने तो बहुत जल्दी बना ली थी। और मेरे घर में ना गाइस, आपको मैं पर्सनली बता रही हूँ, मेरे घर में भी ये सबको पसंद आई थी, बड़े बच्चों सबको पसंद आई। तो आप ना ये अपने घर में आए मेहमान को भी बना के खिला सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो यहाँ पे मैंने ऊपर पिस्ता से गार्निश कर लिया है। आप चाहो तो आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स हो घर में अवेलेबल, आप उससे भी गार्निश कर सकते हैं। गाइस बहुत ही टेस्टी यमी बनी है, तो एक बार मेरे कहने से ट्राई ज़रूर करना। सो गाइस आज की हमारी ये मिठाई आपको कैसी लगी, सूजी की एकदम रसभरी अच्छी लगी है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, भर भर के लाइक कर देना, बिल्कुल भी कंजूसी मत करना। और भाई कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको ये मिठाई आपको कैसी लगी। सो फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सकें और इन्जॉय कर सकें। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच. और गाइस बड़े हो तो आशीर्वाद दें, ढेर सारा प्यार दें, सपोर्ट दें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you.